नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज का हमारा टॉपिक रहेगा शिक्षा मनोविज्ञान का नेक्स्ट टॉपिक चिंतन। दोस्तों सभी भर्तियों के लिए इंपॉर्टेंट है, जो शिक्षक भर्तियां होती है उनके लिए, सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। और अगर आप reet की तैयारी कर रहे हो मित्रों तो reet में इस बार नया टॉपिक जोड़ा गया है चिंतन। एक क्वेश्चन पक्का आने वाला है इस टॉपिक से। मात्र थोड़े से समय के अंदर आपको संपूर्ण चिंतन याद करवाऊंगा, बस आप बने रहो मेरे साथ। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं YouTube channel Kuchaman online classes पर। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चलते हैं दोस्तों, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए चिंतन होता क्या है। जब तक आपको पता ही नहीं है कि चिंतन होता है क्या तो आप आगे याद क्या करोगे दोस्तों। एक परिभाषा यहां पे मैं लेकर आया हूं, इसको पढ़िए दोस्तों। मानव में व्याप्त ऐसी मनोवैज्ञानिक क्रिया जिसमें वह समस्या विशेष के समाधान के लिए सोचता है या विचार करता है, चिंतन कहलाता है। मित्रों, चिंतन क्या होता है, चिंतन कब होता है? जब हमारे सामने एक समस्या खड़ी हो जाती है। जैसे ही हमारे सामने समस्या आती है, उसके समाधान, जब तक उसका समाधान होता है उसके बीच में जो पर, जो क्रिया चलती रहती है उसी क्रिया को क्या कहते हैं दोस्तों? चिंतन कहते हैं। दोस्तों समस्या और समाधान के बीच में होने वाली क्रिया क्या कहलाती है? चिंतन कहलाती है। आपके सामने अगर कोई समस्या आ जाती है तो आप उसके बारे में सोचते हैं, उसके समाधान के बारे में सोचते हैं, और जब तक आपका समाधान नहीं निकलता है तब तक आप सोचते जाते हैं, उसी को क्या कहते हैं दोस्तों? चिंतन कहते हैं। चिंतन प्रक्रिया प्रतीकों, वचनों के आधार पर चलती है। चिंतन तथा कल्पना दोनों ही ज्ञानात्मक व रचनात्मक मानसिक प्रक्रिया है। सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि चिंतन प्रक्रिया है, मानसिक प्रक्रिया है दोस्तों। याद रखना, चिंतन कैसी प्रक्रिया है? मानसिक प्रक्रिया है। सबसे ज्यादा बार क्वेश्चन एग्जाम के अंदर ये आता है दोस्तों। चिंतन तो आपको समझ में आ गया होगा कि होता क्या है। इसके प्रकारों के बारे में जब हम चर्चा करेंगे तो संपूर्ण समझ में आ जाएगा। पहली जो एग्जाम के अंदर जो परिभाषाएं पूछी जाती है चिंतन की वो देख लेते हैं। कुछ मनोवैज्ञानिकों की परिभाषाएं हैं वो देख लेते हैं। गैरेट के अनुसार परिभाषा है, चिंतन एक प्रकार का आदर्श व्यवहार है जिसमें सामान्य रूप से प्रतिकूल का प्रयोग होता है। गैरेट ने क्या कहा था दोस्तों? गैरेट ने कहा था कि चिंतन एक प्रकार का आदर्श व्यवहार है जिसमें सामान्य रूप से प्रतिकूल का प्रयोग होता है दोस्तों। आगे देखते हैं, रोस के अनुसार चिंतन मानसिक क्रिया का ज्ञानात्मक पक्ष है। यह बहुत बार पूछी जाती है, इंपॉर्टेंट है दोस्तों। रोस के अनुसार चिंतन मानसिक क्रिया का ज्ञानात्मक पक्ष है दोस्तों। आगे देखते हैं, वैलेंटाइन के अनुसार, मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण से चिंतन शब्द का प्रयोग उस क्रिया के लिए होना किया जाना चाहिए जिसमें श्रृंखलाबद्ध विचार किसी लक्ष्य की ओर अब राम गति से प्रवाहित हो। अब यहां पर अविराम है दोस्तों, अबराम नहीं है, अविराम गति से, अविराम, अविराम लक्ष्य की ओर अविराम गति से क्या हो, प्रवाहित होते हो। दोस्तों इंपॉर्टेंट है वैलेंटाइन, रोस और कागन तथा हेमेन की। सबसे ज्यादा बार एग्जाम के अंदर कागन तथा हेमेन की जो परिभाषा है ये पूछी जाती है। देखिए, प्रतिमाओं, प्रतीकों, संप्रतियों, नियमों तथा अन्य मध्यस्थ इकाइयों के मानसिक जोड़तोड़ को चिंतन कहा जाता है। सीधा का सीधा हर साल एक भर्ती के अंदर आता है दोस्तों ये प्रश्न, सीधा पूछा जाता है ये परिभाषा किसने दी या ऐसा किसने कहा चिंतन के बारे में। कागन तथा हेमेन के अनुसार जो परिभाषा है बहुत ही इंपॉर्टेंट परिभाषा है। ये चार परिभाषाएं इनसे बाहर आपको एग्जाम के अंदर नहीं मिलेगी, बस चार आप याद कर ले दोस्तों। आगे चलते हैं दोस्तों, चिंतन के कुछ देख लेते हैं उद्देश्य या चिंतन की विशेषताएं क्या क्या है दोस्तों। देखते हैं, चिंतन प्रक्रिया की शुरुआत समस्या सामने होने से होती है। जब हमारे सामने समस्या आएगी तभी चिंतन प्रारंभ होगा। समझो दोस्तों, जब तक समस्या नहीं है तब तक कोई चिंतन नहीं है, जैसे ही समस्या आई चिंतन प्रारंभ हो गया। पहली लाइन। दूसरा है, चिंतन में सभी चिंतन में सभी भिन्न भिन्न पहलुओं के समाधान को एक एक साथ संयोजित किया जाता है। चिंतन के अंदर भिन्न भिन्न पहलुओं के यानी अलग अलग समाधानों को एक साथ संयोजित कर फिर समाधान निकाला जाता है। यही क्या होता है, चिंतन होता है दोस्तों। प्रत्येक चिंतन का उद्देश्य समस्या को सुलझाना होता है। कोई चिंतन ये तो है नहीं दोस्तों कि हम हाथों से करते हैं। चिंतन एक मानसिक क्रिया, मानसिक चलती है और इसका एक ही उद्देश्य रहता है कि कैसे भी जो समस्या है उसका निपटारा हो, उसको सुलझाया जाए दोस्तों। चिंतन में गत अनुभूति शामिल होती है। गत अनुभूति नहीं, पूर्व अनुभूति। पहले कोई समस्या आई है उसकी जो अनुभूति हमारे साथ है वो उस चिंतन के अंदर क्या होती है, शामिल होती है। अगला है दोस्तों हमारा समस्या समाधान की विधि, जो प्रयत्न व भूल की विधि है ना दोस्तों हमारी, प्रयत्न व भूल की विधि, इस विधि का एक उदाहरण ही क्या है, चिंतन है दोस्तों। सभी चिंतन लक्ष्य निर्देशित होते हैं। जो भी चिंतन होते हैं वो क्या होते हैं, लक्ष्य निर्देशित होते हैं दोस्तों। चिंतन में भाषा, प्रतीक, प्रतिमाओं का काफी योगदान रहता है दोस्तों। चिंतन के अंदर प्रतीक तथा प्रतिमाओं आदि का मानसिक जोड़ तोड़ होता है, यह आपने पढ़ा होगा। तो दोस्तों चिंतन के अंदर भाषा है, प्रतीक है, प्रतिमाएं हैं, इनका क्या होता है, काफी योगदान होता है दोस्तों। चिंतन एक जटिल मानसिक प्रक्रिया है जिसके सहारे प्राणी किसी समस्या का समाधान करता है।
ये मानसिक प्रक्रिया है, यहां पर कोई शारीरिक काम नहीं करोगे आप चिंतन के लिए, ये एक मानसिक प्रक्रिया होती है, दिमाग से काम करना रहता है और इसके द्वारा जो भी समस्याएं आपके सामने आती है उसको दिमाग के द्वारा ही आप क्या करते हो, उनका समाधान निकालते हो दोस्तों। ये चिंतन के उद्देश्य थे। अब आगे देखते हैं दोस्तों चिंतन के प्रकार। चिंतन के दो प्रकार होते हैं दोस्तों, वो किसके अनुसार होते हैं यह भी क्वेश्चन आया हुआ है। जिम्बार्डो तथा रुक के अनुसार चिंतन के दो प्रकार बताए गए, पहला है सवली चिंतन और दूसरा है यथार्थवादी चिंतन। दोस्तों सवली चिंतन और यथार्थवादी चिंतन क्वेश्चन यहीं से एग्जाम में आता है। ये दोनों नाम से आपको पता चल जाना चाहिए होते क्या है दोस्तों। सबसे पहले देखते हैं सवली चिंतन क्या होता है। सवली चिंतन काल्पनिक विचारों एवं इच्छाओं की अभिव्यक्ति पर आधारित होता है। सवलीन चिंतन होता है दोस्तों, वो क्या होता है? काल्पनिक विचार और इच्छाओं की जो अभिव्यक्ति होती है उस पर आधारित होता है दोस्तों। सवली चिंतन ऐसे चिंतन को कहा जाता है जिसमें व्यक्ति अपनी कल्पनाओं और इच्छाओं की क्या करता है, अभिव्यक्ति करता है। समझे नहीं दोस्तों? जैसे आप कल्पना कर रहे हो बेटे बेटे कि मैं आरएएस अधिकारी बनूंगा या मैं कुछ बड़ी पोस्ट पे जाऊंगा, अफसर बनूंगा, तो ये एक चिंतन होते हैं। लेकिन दोस्तों जब तक इनको हम क्या नहीं करते हैं कि जैसे कोई कार्य है उसको हम खुद सोच रहे हैं और कर रहे हैं, उसको तो यथार्थवादी चिंतन कहेंगे। लेकिन सवली चिंतन, जैसे हम रात को सोते हैं, सपने आते हैं, सपने के अंदर हम क्या क्या सपने देखते हैं, बहुत बड़े बड़े सपने देख लेते हैं, वो क्या होते हैं, सवली चिंतन होते हैं। वो उससे कोई यथार्थ नहीं है, जो हमारी जो हमारा वास्तविकता है उससे कोई संपर्क नहीं होता है इनका। याद रखना सवली चिंतन है, इसका हमारी वास्तविकता से कोई संपर्क नहीं होता है, बस ये सब कुछ काल्पनिक होता है दोस्तों। आपको याद इतना ही रखना है, काल्पनिक अगर कोई बात कही जाए तो वहां पर चिंतन होगा आपका सवली चिंतन दोस्तों। जैसे यदि कोई छात्र यह कल्पना करता है कि पढ़ाई खत्म हो जाने के बाद वह बड़ा अफसर बनेगा, मैंने बताया था उसके पास एक सुंदर बंगला होगा, चमचमाती कार होगी, तो यह सवली चिंतन का उदाहरण है दोस्तों। मैंने बताया था अगर आप आरएएस अधिकारी, आप अफसर बनना चाहते हैं, मन में सोच रहे हैं, बेटे बेटे सपने ले रहे हैं, तो यह सवली चिंतन है। समझे दोस्तों? आगे देखते हैं इसमें, इसके अंदर किसी समस्या का समाधान नहीं होता है, वो आपको भी पता है। अब बहुत सारे साथी वीडियो देखते देखते ही सोचने लग गए होंगे कि, कि मैं भी अब थर्ड ग्रेड में लग गया, मैं यहां पर पोस्टिंग लूंगा, ये काम करूंगा, यहां पर घर बनाऊंगा, ये गाड़ी लूंगा। तो ये क्या है आपका अभी सवली चिंतन है। हाँ, भविष्य में आप कर सकते हो, लेकिन अभी इसका कोई समस्या का समाधान नहीं है, क्योंकि एग्जाम ही नहीं हो रहे हैं अभी तो।
समझे दोस्तों, सवली चिंतन स्वपन देखकर उसे सबको बताना। उदाहरण, स्वपन देखकर उसको सबको बताना ही सवली चिंतन है। स्वपन देखते हैं, स्वपन चित्र है दोस्तों, ये सभी क्या है, सवली चिंतन के ही उदाहरण है दोस्तों। अब आगे चलते हैं दोस्तों हम दूसरे प्रकार की ओर चिंतन के। दूसरा प्रकार है यथार्थवादी चिंतन। चिंतन का दूसरा प्रकार है दोस्तों यथार्थवादी चिंतन। यथार्थवादी चिंतन क्या कहता है समझिए दोस्तों। यह वैसा चिंतन है जिसका संबंध क्या होता है, वास्तविकता से होता है, जिसके द्वारा किसी समस्या का समाधान किया जा सकता है। वास्तविकता के साथ जिस चिंतन का संबंध होता है उसी को यथार्थवादी चिंतन कहते हैं दोस्तों। जैसे कोई व्यक्ति कार के अंदर बैठकर सफर कर रहा है, अचानक उसकी कार रुक जाती है तो उसके दिमाग के अंदर पहला प्रश्न आता है, कार कैसे रुकी। आप अब सभी है अभी साथ ये जो पेन यूज कर रहे हो, पेन आपके हाथ में है, अगर पेन टूट गया तो आपके एकदम दिमाग में यही आएगा कि इस पेन को मैं वापस तैयार कैसे करूं, ये पेन क्यों टूटा, ये क्या होता है हमारे सामने हो रहा है, वास्तविक है ये, इसको क्या कहते हैं, यथार्थवादी चिंतन कहते हैं। फिर वह इस समस्या के समाधान के लिए चिंतन करता है जो आपने पेन टूटने पर किया है, वही क्या है, यथार्थवादी चिंतन होता है दोस्तों। आगे चलते हैं दोस्तों, यथार्थवादी जो चिंतन है इसके तीन प्रकार बताए गए हैं या तीन भाग बताए गए हैं। पहला भाग है अभिसारी चिंतन, दूसरा भाग है सर्जनात्मक चिंतन और तीसरा भाग है आलोचनात्मक चिंतन। दोस्तों अभिसारी चिंतन क्या कहता है इसको देखते हैं। अभिसारी चिंतन को निगमनात्मक चिंतन भी कहा जाता है। किसको कहा जाता है निगमनात्मक चिंतन? अभिसारी चिंतन को। चिंतन के अंदर व्यक्ति किसी दिए गए तथ्यों के आधार पर किसी निष्कर्ष पर पहुंचता है। यदि आपसे पूछा जाए कि दो और तीन को जोड़ने पर कितना आएगा, तो इस समस्या के समाधान में अभिसारी चिंतन का प्रयोग होगा दोस्तों। दोस्तों जो यहां पर जो क्वेश्चन बनता है वो याद रखना दोस्तों। एक तो आपको क्वेश्चन बनेगा वो ये बनेगा अभिसारी चिंतन से कि निगमनात्मक चिंतन किसको कहा जाता है, पहला क्वेश्चन। दूसरा बन जाएगा राम को श्याम ने कहा कि तीन से छह को गुणा करो, तो श्याम कौन सा चिंतन कर रहा है, अभिसारी या निगमनात्मक चिंतन। ये दो क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों, किससे, अभिसारी चिंतन से दोस्तों। आगे चलते हैं दूसरे चिंतन में। दूसरा चिंतन है सर्जनात्मक चिंतन। इस चिंतन को आगमनात्मक चिंतन भी कहा जाता है। तो अभिसारी चिंतन है उसको निगमनात्मक चिंतन, सर्जनात्मक जो चिंतन है उसको आगमनात्मक चिंतन कहा जाता है। इस चिंतन के अंदर व्यक्ति को कुछ तथ्य तो दिए जाए होते हैं, उनमें अपनी ओर से एक तथ्य जोड़कर निष्कर्ष निकालना, निकाला जाता है। उदाहरण से नियम पढ़ा होगा दोस्तों, उसी प्रकार है ये। जैसे किसी व्यक्ति को कलम का असाधारण प्रयोग करने को कहा जाए तब व्यक्ति को इसमें अपनी ओर से कुछ जोड़ना होता है दोस्तों। आपको मैंने बोल दिया कि आप चिंतन की जो परिभाषाएं हैं वो लिखो। अब चार परिभाषाएं तो मैंने बता दी, लेकिन परिभाषाएं तो और भी है चार पांच। अगर उनमें से आपने एक दो को जोड़ दिया तो आप कौन सा चिंतन कर रहे हो? सर्जनात्मक चिंतन कर रहे हो दोस्तों। समझ गए? यहां से भी दो ही क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन बनता है कि आगमनात्मक चिंतन किसको कहते हैं? सर्जनात्मक चिंतन को। दूसरा बनता है दोस्तों जिसके अंदर यही पूछा जाता है कि किसी विद्यालय के ऊपर छात्रों को निबंध बताया जाता है, फिर उनसे लिखवाया जाता है। अगर छात्र है उसको बढ़ाकर लिखते हैं तो यहां पर कौन सा चिंतन करेंगे? कौन सा करेंगे? सर्जनात्मक चिंतन दोस्तों। आगे चलते हैं तीसरे चिंतन की ओर। तीसरा चिंतन है आलोचनात्मक चिंतन दोस्तों। आलोचनात्मक चिंतन में गुण दोष को देखते हुए किसी बात को स्वीकार किया जाता है, अर्थात किसी वस्तु या तथ्य की सच्चाई को स्वीकार करने से पहले उसके गुण दोष को पूरी तरह परख लेना ही आलोचनात्मक चिंतन का उदाहरण है। एक बात बताऊं दोस्तों, आप क्या है दुकान पे जाते हो, आपने जाके वहां पे बोला कि सर पचास रुपए वाला रजिस्टर देना, दुकानदार से बोलते हो, वो आपको पचास रुपए वाले रजिस्टर चार रख देते, फिर आप उनमें देखते हो पेज कितने हैं, पेज कैसे हैं, उनके गुण दोष सब कुछ देखते हो और फिर आप उनको खरीदते हो। वहां पर आप कौन सा चिंतन कर रहे हो? आलोचनात्मक चिंतन कर रहे हो दोस्तों। हमारे समाज में, समाज के अंदर कुछ व्यक्ति तो ऐसे हैं जो किसी भी प्रकार को बिना सोचे समझे ही स्वीकार कर लेते हैं, तब यह कहा जाता है कि उनमें आलोचनात्मक चिंतन पावर कमजोर है। अगर आप गए, आपने बोला पचास रुपए वाला रजिस्टर, वो उन्होंने चार रखे, आपने एक उठाया और आगे, मतलब आपका आलोचनात्मक चिंतन क्या है? कमजोर है। लेकिन अगर आपने वो चारों के चारों रजिस्टर देखे, वहां पे देख के उनमें से जो आपको अच्छा लगा और जिसके पेज अच्छे हो, पेज अधिक हो, पेज है वो क्या हो, बड़े हो, वो आपने पसंद किया और लेकर आए, तो आपका आलोचनात्मक चिंतन अच्छा हो गया। अगर ऐसे उठाकर लेकर आ गए तो क्या हो गया, आपका आलोचनात्मक चिंतन है वो क्या हो गया, कमजोर हो गया दोस्तों। तो दोस्तों यहां पर हम यथार्थवादी चिंतन के तीनों प्रचा, जो तीनों प्रकार है वो पढ़ लिए हैं, अभिसारी चिंतन, सर्जनात्मक चिंतन और आलोचनात्मक चिंतन। अभिसारी चिंतन या निगमनात्मक चिंतन, सर्जनात्मक चिंतन या आगमनात्मक चिंतन और आलोचनात्मक चिंतन दोस्तों। अब दोस्तों आगे चलते हैं चिंतन के साधनों की ओर। चिंतन के साधन चार साधन होते हैं दोस्तों चिंतन के, प्रतिमा, भाषा, संप्रत्यय और प्रतिज्ञाप्ति। दोस्तों इनसे ज्यादा क्वेश्चन नहीं बनता है, आपको नाम यहां पर पता रखना है चारों का, सीधा क्वेश्चन बनता है। निम्न में से चिंतन का साधन नहीं है, इनमें से एक हटा दिया जाता है दोस्तों। अब देख लेते हैं प्रतिमा होती क्या है। प्रतिमा पूर्व अनुभूतियों की अस्पष्ट रूप से पुनरुत्पत्ति को ही क्या कहते हैं? प्रतिमा। कोई हमारी पुरानी है, याद है, वो हमको फिर आती है, हमारे दिमाग में चलती रहती है, वो क्या एक टीवी की तरह हमारे दिमाग में चलता रहता है, वही क्या होती है दोस्तों? प्रतिमा होती है। भाषा आप सभी जानते हैं क्या होती है, क्या होती है? भाषा एक माध्यम है जिससे हम क्या करते हैं, अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं। दोस्तों आप सभी को मैं बता दूं, यहां पे चिंतन एक प्रकार का आंतरिक भाषण होता है। यहां स्वयं से बातचीत करना होता है, किसी दूसरे से चिंतन के अंदर बातचीत नहीं की जाती है, बोलकर बातचीत नहीं की जाती है कि आप मेरे सामने बैठे हो, मेरा चिंतन मैं आपसे बता रहा हूं, मेरे दिमाग में यह चल रहा है, जो जो मैं आपको बता रहा हूं, वो नहीं होता। चिंतन मानसिक प्रक्रिया, इसके अंदर बोलकर किसी को व्यक्त नहीं की जाती है दोस्तों। हाँ, चिंतन होने के बाद हम अपनी चीजें बता सकते हैं, जैसे सौ सौपन हम रात को देखते हैं, सुबह घर वालों को बताते हैं, वो अलग बात है। चिंतन तो रात को हो गया था, हम तो सुबह बता रहे हैं ना। आगे देखते हैं संप्रत्यय। संप्रत्यय क्या होता है? संप्रत्यय वस्तुओं या घटनाओं के समूह से सामान्य गुणों का एक पृथक पृथक्करण है दोस्तों। जो संप्रत्यय है, वस्तुओं और घटनाओं का जो समूह है, उनमें से जो सामान्य गुण है, सामान्य गुण होते हैं ना, उनका जो पृथक्करण करना है वही क्या होता है? संप्रत्यय होता है। आगे की बात करते हैं प्रतिज्ञाप्ति। प्रतिज्ञाप्ति क्या होती है? चिंतन एक निष्क्रिय प्रक्रिया न होकर क्या है, एक सक्रिय प्रक्रिया होती है। ये याद रखना दोस्तों, क्वेश्चन आता है बहुत बार, और ये प्रतिज्ञाप्ति में आपको पता चलेगा दोस्तों। प्रतिज्ञप्ति है उसके अंदर दोस्तों, जिसमें व्यक्ति बाह्य वातावरण की आंतरिक छवि में तो जोड़ तोड़ करता रहता है। अब बाह्य वातावरण के अंदर जो चल रहा है उसके अंदर वो दिमाग में बैठे बैठे ही जोड़ तोड़ करेगा, और इसी को क्या कहा जाता है दोस्तों? प्रतिज्ञाप्ति कहा जाता है। तो ये थे दोस्तों चिंतन के साधन। कैसा लगा दोस्तों ये वीडियो, कमेंट जरूर करें, वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।